Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों यार कैसे चल रही है आपकी पढ़ाई, कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो यार? ईमानदारी से चलो यार, सबसे पहले तो यार मुझे कमेंट करके बता दो कि आप लोग का ईमानदारी से कितना परसेंट पढ़ के हो गया। मान लो आपके सिलेबस में अभी जो मिड टर्म एग्जाम्स आने वाले हैं उसमें पांच चैप्टर आने वाले हैं मैथ्स टू में से, समझ लो पांच चैप्टर तो मैंने ज्यादा बोल दिया, किसी के तीन होंगे किसी के चार होंगे। कितना परसेंट पढ़ के हुआ बता दो, सेवेंटी परसेंट हुआ, एटी परसेंट हुआ, पूरा सिलेबस कितना पढ़ के हुआ बता दो, ताकि यार आप लोग के लिए कुछ ना कुछ मैं कर सकूं ना, हेल्प कर सकूं। तो आपकी हेल्प करने के लिए यार फिर से आज हाजिर हो गया हूं मैं आपके आरसीसी लेके, यानी रिवीजन Crash Course लेके, और आज यानी नाइन्थ स्टैंडर्ड के मैथ्स टू यानी ज्योमेट्री का एक और बेहतरीन चैप्टर को रिवाइज करेंगे लगभग पंद्रह बीस मिनट के अंदर, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मुझे लग रहे हैं वो आपको मैं कराऊंगा सीधा, ठीक है, जो एग्जाम में आ सकते हैं। तो Parallel Lines चैप्टर का नाम है, ऑलरेडी पूरा सिलेबस, पूरा चैप्टर, सभी चीज अवेलेबल है, लेक्चर बाय लेक्चर वीडियो जो कॉन्सेप्ट के हिसाब से जो हमने बनाया हुआ है, पूरा डिटेल में जो हर चीज पढ़ा है, प्रैक्टिस सेट के एग्जांपल सॉल्व करा है, तो वो आपके लिए अवेलेबल है, तो आप उसको देख के पढ़ाई करते रहो, बस इतना मैं बोलना चाहूंगा। बाकी यहाँ पे रिवीजन Crash Course भी चल रहा है तो उसको भी देखो, अपने दोस्तों को पहले बात तो इन्फॉर्म करो, अवेयरनेस क्रिएट करो। बहुत सारे लोगों को तो पता भी नहीं चलता है, बहुत सारे लोगों को तो ये भी नहीं पता कि हमारे JR Tutorials के ऊपर हर एक सब्जेक्ट का हर एक सिलेबस प्रेजेंट है, सब्जेक्ट का चैप्टर प्रेजेंट है, ठीक है ना। और ना सिर्फ नाइन्थ बल्कि seventh, eight, nine, ten, eleven, twelfth सभी के लिए प्रेजेंट है। तो यार अपने दोस्तों को भी इन्फॉर्म करते रहो हमारे इस JR Tutorials के बारे में, देखते हैं कितने लोग को पता है और कितने लोग को नहीं पता, तो आप लोग को खुद पता चलेगा, ठीक है ना। तो बता दो यार राहुल सर खुद आ गए हैं मेहनत करने के लिए फिर से एक और बार आप लोगों के लिए स्पेशली, ताकि आप लोग के मार्क्स एग्जाम में अच्छे आ सके। चलिए शुरुआत करेंगे, लेकिन अगर आप, अ, हमारा एप्लीकेशन को अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो कर लो। ये क्यों बोल रहा हूं बार बार, because वहां पे नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे थोड़े टाइम के बाद। ये जो भी चीजें कंप्लीट होगी आरसीसी, उसके नोट्स पीडीएफ के फॉर्म में वहां पे हम अपलोड कर देंगे, जो कि आपको हेल्प करेगा रिवीजन करने में और आपको खुद का एक सेल्फ नोट्स बनाने में हेल्प करेगा। साथ में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम हमारा ज्वाइन करके रख लो, ताकि कुछ अपडेट्स एंड बाकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे आज की। तो सबसे पहले हमें तीन या चार क्वेश्चन आज देखना है। तो उसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा स्क्रीन के ऊपर ये है, जो कि है आपको एक डायग्राम दिया हुआ है। This is the diagram as you can see here and this is the question. The question is the line RP is parallel to line MS. ये आपको आरपी लाइन दिख रहा है, ये, ये वाला लाइन आरपी है, आर और पी देखो लिखा हुआ है यहाँ पे, तो ये आरपी का लाइन है और दूसरा है लाइन एमएस। ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है, ऐसा क्वेश्चन में बोल रखा है और दिख भी रहा है ये दोनों लाइन एक दूसरे को क्या है, पैरेलल है, प्यार से पैरेलल है, ठीक है ना। अब ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है और लाइन जो डीके है एक ट्रांसवर्सल है, यानी ये दो लाइन एक दूसरे को पैरेलल, लाइन डीके जो है वो एक दूसरे एक उसको क्या है ट्रांसवर्सल है, यानी कि बीच में से आड़े में से वो जा रहा है, ठीक है। हमको बोल रहा है कि एंगल DHP is 85 degree, ये दिख रहा है आपको डीएचपी, यानी ये जो एंगल आपको दिख रहा है it is 85 degree, it is given here. हमको निकालना क्या है, find the measures of angle RHD। आपको निकालना क्या है, सबसे पहले आरएचडी निकालना है। आरएचडी किधर है, देखो ये वाला आरएचडी मतलब ये वाला एंगल आपको निकालना है। तो एक एक करके निकालेंगे, चार चीज निकालने बोल रहा है कि आपको पीएचजी भी निकालना है, एंगल सी, एंगल एचजीएस भी निकालना है, एंगल एमजीके भी निकालना है, मतलब चार एंगल निकालना है, तो चार आंसर आएंगे इसके। लेकिन सबसे पहले एक एक करके हम इसको सॉल्व करेंगे। पहला आपको निकालना क्या है, एंगल आरएचडी निकालना है, is equal to question mark, ठीक है। अगर आप देखोगे जो चीज हमें दिया है सबसे पहले उसके ऊपर फोकस करोगे तो आपको पता है कि एंगल डीएचपी पता है, पहले उसके पहले एक और चीज लिख सकते हो आप, जो कि है कि आपको पता है कि लाइन आरपी पैरेलल है लाइन एमएस से एंड लाइन डीके जो है वो ट्रांसवर्सल है। डीके क्या है? ट्रांसवर्सल। ये लिखना जरूरी है ताकि उनको हम बता सके। वैसे क्वेश्चन में तो उन्होंने दे रखा है लेकिन फिर भी लिख लो, ट्रांसवर्सल है। तो उसके अनुसार हम लोग को एक चीज दे रखा है, ये अगर आप देखोगे ध्यान से, ये एंगल डीएचपी जो है, एंगल डीएचपी और एंगल डीएचआर, ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे? लीनियर पेयर बनाएंगे। देखो ध्यान से, ये जो एंगल डीएचपी है यानी ये वाला 85 वाला एंगल डीएचपी वाला और एंगल डीएचआर, ये दोनों एक दूसरे को क्या बना रहे हैं? 180 डिग्री बना रहे, मतलब लीनियर पेयर बना रहे। तो हम लोग क्लियरली क्या बोल सकते हैं कि from this we can say that कि एंगल जो डीएचपी है, ठीक है ना, डीएचपी होगा प्लस ये जो एंगल है डीएचआर, ठीक है ना, या फिर आरएचडी बोल लो, एक ही बात है। तो एंगल डीएचआर बोल लो या फिर आरएचडी बोल लो, एक ही बात है। तो मैं इसको आरएचडी बोलता हूं। तो आरएचडी इन दोनों को प्लस करके क्या हो जाएगा? 180 डिग्री होएगा, बिकॉज हम लोग रीजन लिख सकते हैं यहाँ पे angles in linear pair. Angles क्या है? लीनियर पेयर में है भैया, ये लिखना जरूरी है तभी मार्क्स मिलेगा आपको। तो angles in the linear pair, okay, angles क्या है? लीनियर पेयर में। तो उसके अनुसार डीएचपी का वैल्यू मुझे पता है, एंगल डीएचपी का वैल्यू 85 क्वेश्चन में ही दे रखा है, तो इसके जगह पे हम लोग लिख सकते हैं 85 डिग्री प्लस आरएचडी मुझे निकालना है तो वो वैसे का वैसे ही रहेगा, angle RHD is equal to 180 degree. अब मुझे एंगल आरएचडी निकालना है तो RHD will be equal to what? 180 minus 85 कर दो, कितना आ जाएगा? 185 में से 85 गया, 180 में से 85 गया, 95 बचेगा। तो देयरफॉर हमारा एक एंगल आ गया, angle RHD is equal to 95 degree. ये हमारा पहला आंसर आ गया। देखो कितना आराम से, कितना आसानी से हमने ये आंसर निकाल दिया। आपको जो पहला क्वेश्चन पूछा था कि एंगल आरएचडी, इस एंगल का वैल्यू निकालो, तो हमने निकाल दिया, जो कि आ गया आपके लिए 95 डिग्री। ठीक है, बहुत सिंपल बात है। अब चलो और क्वेश्चन पे बढ़ेंगे आगे। सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है इसी के अंदर, इसी के अंदर सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपको? बोल रहा है एंगल पीएचजी निकालो, एंगल पीएचजी निकालना है आपको। ठीक है, अब ध्यान दो, एंगल पीएचडी किधर है? PHG, this is P, this is H, this is G, तो दिस इज एंगल पीएचजी। और आपने जो चीज निकाल लिया उसको लिखते जाओ। आपने आरएचडी निकाल दिया तो ये एंगल आपको मिल गया जो कि आएगा 95। इसको अलग कलर से लिख रहा हूं तो आप समझ जाओगे कि ये बाद में लिखा हुआ है। तो एंगल ये वाला आपने निकाल लिया जो कि अभी अभी निकाला 95 डिग्री, तो ये लिख दिया। पीएचजी कौन सा एंगल है? ये जो ग्रीन वाला अभी जो मार्किंग किया ये वाला, ठीक है। तो आपको निकालना है पीएचजी। तो अगर आप ध्यान से देखोगे फिगर के अंदर, ध्यान से देखोगे तो ये जो ग्रीन वाला है जो कि है आरएचडी, और उसी के वर्टिकली अपोजिट ये एंगल है पीएचजी, यानी पीएचजी जो रहेगा वो किसके बराबर रहेगा? आरएचडी के बराबर रहेगा, because of the vertically opposite angle. तो देयरफॉर आप क्या बोल सकते हो कि angle PHG will be equal to angle RHD, बराबर। देखो यहाँ पे ये पीएचजी यानी ये वाला एंगल इज इक्वल टू ये वाला आरएचडी, किस क्यों रहेगा, रीजन क्या है, आरएचडी के इक्वल क्यों रहेगा, because of the vertically opposite angle, VOA। Shortcut लिखा है मैंने, आप लोग पूरा पूरा लिखना, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। तो angle PHG is equal to RHD, RHD कितना 95 है, तो देयरफॉर आपका एंगल पीएचजी जो है वो भी कितना आ जाएगा, 95 डिग्री आ जाएगा। इस प्रकार से आपने सेकंड क्वेश्चन का भी आंसर निकाल लिया, करेक्ट है। कितना इजी था, कितना इजी था, बस डायग्राम ही तो है, डायग्राम को देखना है और आपको अगर कंसेप्ट पता है कि क्या होता है ये सब चीजें, तो आप बिंदास कोई भी चीज का आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। चलो ये चीज आपने निकाल लिया बड़े आराम से, कोई परेशानी नहीं हुई आप लोग को। चलो अब हम जाएंगे, इसको यहां पे थोड़ा सा मैं लाइन खींच देता हूं, ठीक है। अब यहां पे देखो, अब यहां पे देखो, थोड़ा ध्यान देना। तीसरा चीज क्या बोल रहा है निकालने, एंगल सी जी, सॉरी ये सी नहीं है, एंगल है, ये देखो ये थोड़ा सी जैसा दिख रहा है, ये मेरे को भी कंफ्यूज कर रहा है, एंगल है, ठीक है। एंगल एच जी एस, आपको तीसरा चीज क्या निकालना है, third one, that is angle H G S is equal to question mark. किधर है एंगल एच जी एस, देखो एंगल एच जी एस किधर है, this is H, this is G and this is S, मतलब ये वाला एंगल, ठीक है ना, ये एच जी एस मतलब ये वाला एंगल आपको निकालना है। अब मुझे बताओ ये जो एंगल है एच जी एस, यानी ये वाला जो एंगल है ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा 85 डिग्री के, because of the corresponding angle, क्योंकि आपको पता है ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है, और जब भी कोई दो लाइन पैरेलल होता है और यहां से ट्रांसवर्सल जाता है तो ये और ये करस्पॉन्डिंग हो जाते हैं, ये और ये करस्पॉन्डिंग, वैसे ये और ये करस्पॉन्डिंग, तो यहाँ पे 85 है, 85 के जस्ट ऊपर वाले सेगमेंट में और ये ऊपर वाले सेगमेंट में ये और ये बराबर हो जाएंगे। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पे, इसके अनुसार क्या बोल सकते हैं, हम लोग क्लियरली बोल सकते हैं कि एंगल जो मेरा एच जी एस रहेगा वो किसके बराबर रहेगा, एच जी एस किसके बराबर रहेगा, जो कि हो जाएगा डी एच पी के बराबर। तो एंगल डी एच पी के बराबर रहेगा। रीजन क्या है, क्योंकि करस्पॉन्डिंग एंगल, ये दोनों क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है, corresponding angles, okay, corresponding angle. तो एंगल एच जी एस निकालना था, तो एंगल डी एच पी मुझे पता है 85 डिग्री है, तो डायरेक्ट मैं आपका बोल सकता हूं एंगल एच जी एस जो है वो भी क्या आ जाएगा, 85 डिग्री आ जाएगा। तो ये आ गया मेरा एंगल 85 डिग्री, यानी एंगल एच जी एस भी आ गया मेरा, ये वाला एंगल भी आ गया 85 डिग्री। तो जो चीज निकाल चुके हो उसको लिखते जाओ ना, ये चीज निकाल चुका हूं मैं पहले, ये वाला ग्रीन वाला क्या था, ये पी एच जी आपने निकाला था, कितना आया था 95, ये आपका 95 था, ये भी आपने निकाल लिया अभी अभी, ये आपने कितना निकाला 85 डिग्री, तो ये आपका कितना आया 85 डिग्री। बस एक लास्ट चीज बाकी रह गया, इसको भी निकालते हैं। चौथा, चौथा चीज बोल रहा है एंगल एम जी के निकालो, M G K is equal to question mark. इसको कैसे निकालोगे, इसको कैसे निकालोगे, एंगल एम जी के, एम जी के किधर है पहले देखो, ये एम है, ये जी है, ये के है, मतलब ये वाला एंगल, तो ऑब्वियसली दिख रहा है आपको क्लियरली, ये 85 के एकदम वर्टिकली अपोजिट है, तो यानी कि एंगल एम जी के अगर आपको निकालना है, देखो ध्यान से, एंगल एम जी के अगर आपको निकालना है तो ये किसके बराबर हो जाएगा, इस एंगल जो अभी अभी आपने निकाला एच जी के बराबर हो जाएगा। तो एंगल एच जी के के बराबर हो जाएगा because of the vertically opposite angle, एक दूसरे के अपोजिट है ना, देखो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, तो ये 85 है तो ये भी 85 हो जाएगा, तो ये 85 है, बराबर, ये 85 डिग्री है तो हमारा एंगल एम जी के भी आ जाएगा 85 डिग्री। इस प्रकार से आपने चारों के चारों आंसर, चार क्वेश्चन जो आपको पूछे थे, चारों के चारों आंसर आपने बिल्कुल आराम से with the help of your concept हमने निकाल दिया। और देखो ये कितना आराम से गया हूं, रिवीजन है, फास्ट नहीं किया, आराम से गया हूं ताकि आपको ये चीज समझा सकूं। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, दो चीज पूछ लेगा, चारों के चारों चीज पूछ लेगा, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप लोग को बहुत ईजी लगेगा ये सब चीजें। समझ में आ गया? तो ऐसे एग्जांपल्स को जितना हो सके प्रैक्टिस कर लेना। This was the first example for revision of this particular chapter parallel line. समझ में आ गया? चलो अगला क्वेश्चन समझते हैं इसको। अगले क्वेश्चन को क्या बोल रहा है question, line L is parallel to line M. यहां पे भी सेम आपको दिख रहा है कि दो लाइन है, यहाँ पे दो लाइन है एल और एम, एक दूसरे को पैरेलल है, और यहाँ पे बोल रहा है कि लाइन एन और पी एक दूसरे को पैरेलल है, दिख रहा है? मतलब दो लाइन यहां पैरेलल, दो लाइन यहां पैरेलल, दिख रहा है? क्या बना रही है? एक्सो खेलेगा इसमें, ओएक्स खेलते चलो यहाँ पे <laughs> एकदम ओएक्स जैसा बन गया ना, चलो आ जाओ ओएक्स <laughs> खेलते थे ना, ओएक्स खेलते थे, याद है कि नहीं? बन रहा है क्या नहीं बन रहा है यार? मैंने एक वीडियो बनाया था इसके ऊपर, सीक्रेट ट्रिक्स, एक ऐसा सीक्रेट ट्रिक का एक वीडियो मैंने बनाया, आप सर्च करोगे हमारे ब्लॉग वाले चैनल पे ना तो आपको पता चलेगा। एक, एक ऐसा सीक्रेट ट्रिक है जिसके हेल्प से आप कभी ना ओएक्स में हार नहीं सकते। जीत तो वैसे भी आप जाओगे, लेकिन ज्यादातर लोग आपको हराएंगे ना, तो आप कभी हारो ना, ऐसा एक ट्रिक है, ठीक है ना, नेवर लूजिंग ट्रिक। तो यहाँ पे आपको निकालना है, देखो angle A, angle B, angle C. तो पहले मार्किंग कर लेते हैं। ये आपका एंगल ए है, ये वाला, ये आपका एंगल बी है और ये आपका एंगल सी है, दिख रहा है? तीनों के तीनों निकालना है, तो एक एक करके निकालेंगे। सबसे पहले जो चीज दिया लिख दो यहाँ पे, क्या सबसे पहले क्या दिया है कि लाइन एल जो है वो पैरेलल है लाइन एम से and line N is parallel to line P, ठीक है, क्लियर, ओके। अब यहां पे क्लियर कट आप एक चीज देखोगे, अगर ध्यान देना, ये 45 डिग्री है और यहां पे अगर एक कोई एंगल अगर मैं ले लूं, ठीक है, यहां पे कोई एंगल ले लूं, लेट सपोज मैंने एक्स ले लिया, यहां पे मैंने लेट सपोज मैंने एक एक्स एंगल ले लिया, तो ये 45 और ये जो एक्स है दोस्तों, ध्यान से देखो, ये 45 और ये एक्स है, ये एक दूसरे को क्या बनाएंगे, लीनियर पेयर बनाएंगे। देखो ये स्ट्रेट लाइन, यहां से एक लाइन पास हो रही है, तो ऑब्वियसली ये और ये एक दूसरे को 180 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो हम लोग क्लियरली क्या बोल सकते हैं, फ्रॉम फिगर, फ्रॉम फिगर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि 45 degree plus x is equal to 180 degree because of angles in linear pair, angles in linear pair, ये हम लोग बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? एंगल्स जो है मेरा लीनियर पेयर में, तो 45 डिग्री ये है और इसके साथ में x प्लस होगा तो इज इक्वल टू 180 आएगा, तो देयरफॉर यहां से x का वैल्यू मैं निकाल सकता हूं, तो x is equal to 180 minus 45, तो कितना हो जाएगा बताओ, 135 आ जाएगा, 135 डिग्री। तो एंगल x का जो वैल्यू आ गया वो आ गया 135। लेकिन हमको x का कोई काम नहीं है, आपको पूछा भी नहीं है x, आपको पूछा है यहाँ पे A, B और C। तो सबसे पहले अगर मैं देखो यहाँ पे x क्यों निकाला, क्योंकि x नीचे की तरफ है और B भी आपका नीचे की तरफ है, तो x और B जो है आपका करस्पॉन्डिंग एंगल बन रहा है, और करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो आप बोल सकते हो कि एंगल B जो है, अगर आपको एंगल B निकालना है पहला, तो आपको एंगल B निकालना था ना, तो angle B will be equal to what, angle B will be equal to angle X। क्यों, corresponding angle, angle B is equal to angle X because of ये एंगल X है, ठीक है, ये आपका आया एंगल X।
एंगल एक्स, ठीक है। तो angle X, angle B is equal to angle X क्यों आया, रीजन क्या है? रीजन ये है बिकॉज ऑफ, बताओ क्या, करस्पॉन्डिंग एंगल्स ना भैया, दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स, करस्पॉन्डिंग एंगल्स होने के वजह से ये दोनों एक दूसरे के बराबर है। तो एंगल एक्स 135 है, तो देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि एंगल बी जो होगा वो भी हो जाएगा 135 डिग्री। कितना आसान था निकालना, निकाल लिया हमने, एंगल बी आपका 135 डिग्री आ गया। अब आपको एंगल बी मिल गया, उसी के वर्टिकली अपोजिट में एंगल ए दिख रहा है आपको, तो एंगल ए भी निकल जाएगा। तो आप सीधा सीधा बोल सकते हो यहाँ पे सेकंड वन जो आपको निकालना था एंगल ए, तो एंगल ए जो होगा वो किसके बराबर होगा बताओ, एंगल ए होगा एंगल बी के बराबर। तो angle A will be equal to what, angle B. क्यों होगा, रीजन बताओ, because of the vertically opposite angle, ठीक है। तो angle A will be also equal to angle B 135 है, तो एंगल ए भी हो जाएगा 135 डिग्री। आपने एंगल ए भी निकाल लिया, ठीक है, दो चीज आपका निकल गया। अब आपका क्या बच रहा है, सिर्फ और सिर्फ एंगल सी बच रहा है, करेक्ट। क्या बच रहा है, एंगल सी। देखो ध्यान से, ध्यान से देखना, एंगल सी आपका बच रहा है, ठीक है, थर्ड वन, ठीक है, एंगल सी यहां पे करता हूं direct, third one angle C आपको दिख रहा है यहाँ पे, एंगल सी। तो एंगल सी किधर है, पहली बात तो एंगल सी किधर है, देखो ये एंगल सी है, तो ये एंगल सी इधर है और इसी के एकदम करस्पॉन्डिंग में देखो एंगल बी भी है, मतलब in short angle C is equal to angle B. क्यों आएगा, रीजन क्या आएगा बताओ, रीजन करस्पॉन्डिंग एंगल, ये भी करस्पॉन्डिंग एंगल होने के वजह से, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल के होने की वजह से दोनों एक दूसरे को क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो angle C is equal to angle B, तो देयरफॉर एंगल सी का जो वैल्यू आएगा वो एंगल बी के बराबर आएगा, एंगल बी भी 135 डिग्री है, तो ये आ गया आपका 135, तो एंगल सी भी आ गया 135। तो इन शॉर्ट जो आपका आंसर है कि एंगल ए जो आ गया वो भी 135 डिग्री आ गया, एंगल बी आ गया 135 डिग्री आ गया, एंगल सी जो आया वो भी 135 डिग्री आ गया, मतलब तीनों के तीनों आपके क्या आ गए 135, 135, 135, और आपको वही तीनों निकालने थे, angle A, angle B, angle C. कितना आराम से आसानी से हमने ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर दिया और आंसर निकाल दिया। आप देख सकते हो एक मिनट भी नहीं लगेगा सॉल्व करने में अगर आप फास्ट करोगे तो। तो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत बार पूछे हैं, अच्छी तरीके से देखो और प्रैक्टिस करते रहो। समझ में आ गया, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से रिवाइज हो गया होगा। चलो अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या क्वेश्चन पूछा है, ये क्वेश्चन देखो ध्यान से, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत बार होते हैं, तो आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान से ऐसे क्वेश्चंस को समझ के लेना पड़ेगा। चलो ध्यान दो इस क्वेश्चन को, क्या पूछा है, क्या बोल रहा है। एक फिगर है हमारा y is equal to 108 degree, यानी कि y का जो वैल्यू है, कहां गया y, क्लियरली दिख रहा है, ये मेरा y है, तो ये मेरा y जो है, y का जो वैल्यू दे रखा है उन्होंने 108 डिग्री दे रखा है, ठीक है, y is equal to 108 degree, ठीक है। X का जो वैल्यू है, एंगल x दिख रहा है यहाँ पे, ये वाला एंगल x का जो वैल्यू है, एंगल x का जो वैल्यू है वो भी इन्होंने दे रखा है 71 डिग्री।
हमको पूछा है are the lines M N and are parallel, क्या ये दोनों लाइन जो है एम और एन पैरेलल होंगे या नहीं होंगे, ये हमें प्रूफ करके दिखाना है, मतलब जस्टिफाई करना है हमारे आंसर को भी, और ये चीज हमको प्रूफ करके भी दिखाना है कि क्या ये दोनों सेम है या नहीं है। क्लियर? बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान से समझना इस चीज को। तो सबसे पहली बात अगर आप देखोगे, ध्यान देना, अगर मैं बात करूं ये एंगल एक्स की और एंगल वाई की, ये दोनों आपको क्या दिख रही है, ये दोनों एक दूसरे को आपको इंटीरियर दिख रहे हैं, ये दोनों एक दूसरे को क्या दिख रहे हैं, इंटीरियर। और we know that, we know that interior angles, interior angles are supplementary. Interior angles क्या होते हैं, सप्लीमेंटरी होते हैं। ये हमको पता है, ये हमको एक फॉर्मूला पता है, ये हमको एक फंडा पता है कि भैया इंटीरियर एंगल कभी भी बनते हैं, ये दोनों इंटीरियर है, अंदर की तरफ है, देखो एक्स इधर कोने में, एक्स वाई इधर कोने में, दोनों इंटीरियर एंगल है, तो ये दोनों क्या होंगे, सप्लीमेंट्री होंगे। और अगर सप्लीमेंट्री होंगे तो बाय इंटीरियर एंगल टेस्ट हम लोग बोल सकते हैं कि भैया ये दोनों लाइन भी एक दूसरे को पैरेलल होंगे, क्योंकि ऑब्वियसली कोई भी लाइन जब पैरेलल होगा और ट्रांसवर्सल होगा तो ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे को सप्लीमेंट्री होने चाहिए। अगर सप्लीमेंट्री है तभी ये लाइन पैरेलल है, क्योंकि अगर ये लाइन पैरेलल नहीं होते, ऐसे होते और लाइन ऐसा होता तो ये एंगल और ये एंगल 180 नहीं बनाते। तो हम लोग को वही चीज चेक करना है यहाँ पे, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे ध्यान से, यहाँ पे इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री होने चाहिए, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, फ्रॉम फिगर, फ्रॉम फिगर क्या होना चाहिए कि angle x plus angle y should be, should be equal to, should be equal to 180 होने चाहिए, मतलब 180 होने चाहिए, करेक्ट है कि नहीं? क्या होना चाहिए, 180 होने चाहिए। तो प्लस करो, एंगल एक्स कितना है, एंगल एक्स मेरा 71 है प्लस एंगल वाई मेरा 108 है, कितना आ रहा है दोनों को प्लस करके 179 आ रहा है। तो ये 179 आ रहा है क्या, 179 आ रहा है ना, बराबर। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, therefore 179 is not equal to 180, is not equal to 180। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, therefore, therefore interior angles, interior angles are not supplementary. ये दोनों एक, 180 नहीं बना रहे हैं ना, तो सप्लीमेंट्री नहीं हुए, क्योंकि अगर 180 बनता, भले ही एक कम है, 179 भले ही है लेकिन एक ही कम है ना, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे ध्यान से तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे को नहीं बना रहे। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि interior angles are not supplementary. इसके लिए हम लोग क्या बोल सकते हैं, देयरफॉर, देयरफॉर ये जो एंगल्स है ये क्या कर रहे हैं, देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये जो एंगल्स है, the angles does not satisfy the, does not satisfy the interior angle test. क्योंकि भैया इंटीरियर एंगल टेस्ट के लिए कब पॉसिबिलिटी है, पैरेलल कब होंगे, जब इंटीरियर एंगल टेस्ट सेटिस्फाई करेंगे। और इंटीरियर एंगल टेस्ट क्या होता है कि भैया इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री होनी चाहिए, तो यहाँ पे सप्लीमेंट्री है ही नहीं, तो इंटीरियर एंगल टेस्ट को सेटिस्फाई नहीं कर रहे हैं। तो the angle does not satisfy the interior angle test. तो देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये जो लाइंस है, तो देयरफॉर द लाइंस, कौन से कौन से लाइंस है, एम और N, the lines M and N are not parallel, ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल नहीं है। यही हमारा फाइनल क्वेश्चन का आंसर रहेगा। तो हमें ये पूछा था कि क्या ये दोनों लाइन एक दूसरे को पैरेलल है, तो हमने यहाँ पे बता दिया कि नहीं भैया ये दोनों लाइन एक दूसरे को पैरेलल नहीं हो सकते। करेक्ट है, सिंपल है, क्लियर समझ में आ गया। तो ऐसे क्वेश्चंस देखो, भले ही दिखने में सिंपल है लेकिन प्रूफ करना पड़ेगा तभी आपको फुल मार्क्स मिलेगा। तो ऐसे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके ले लेना है, ठीक है। चलते हैं हम लोग एक और आखिरी एग्जांपल आज के इस रिवीजन लेक्चर का फटाफट से देख लेते हैं। क्या बोल रहा है कि if angle A is congruent to angle B, angle A किधर है पहली बात तो ये एंगल ए दिख रहा है आपको, ठीक है, ये एंगल बी दिख रहा है, ये दोनों एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है ऐसा बोल रहा है, और प्रूफ करना ये लाइन एल एम को पैरेलल है, मतलब ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है ऐसा प्रूफ करके दिखाना है। बहुत ही सिंपल फंडा है, प्रूफ हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, इसमें ये चीज को हम लोग प्रूफ कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं यहां पे एक एडिशन करूं, let angle C be drawn, मतलब यहां पे मैं क्या करता हूं, एक एंगल को ड्रॉ करता हूं इस प्रकार से, इसका नाम मैं रखता हूं एंगल सी, मैंने ले लिया एक लेट करके एंगल सी ले लिया। अब मुझे पता है कि एंगल सी जो है वो एंगल, एंगल ए जो है वो एंगल सी के बराबर होगा। हम लोग क्या बोल सकते हैं, फ्रॉम फिगर, फ्रॉम फिगर हम लोग बोल सकते हैं कि angle A will be congruent to angle C, angle A will be congruent to angle C. क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में ही आप देखोगे, सॉरी फिगर में ही आप देखोगे तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे को वर्टिकली अपोजिट है। ये ए सी को कॉन्ग्रुएंट होगा क्योंकि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो angle A is congruent to angle C, correct है। Angle A congruent to angle C है, लेकिन अगर आपको एक चीज दिया हुआ है क्वेश्चन में कि एंगल ए बी को कॉन्ग्रुएंट है, मतलब इस एंगल ए के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, बट वी नो दैट, यहां पे आप लिखो एक statement, but we know that, but we know that कि एंगल ए मेरा कॉन्ग्रुएंट है एंगल बी के साथ, तो हम लोग एंगल ए के जगह पे लिख सकते हैं एंगल बी, और एंगल सी के साथ तो वो डायरेक्टली कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, मतलब angle B is also congruent to angle C, ठीक है। इसको आप चाहिए तो इक्वेशन नंबर वन मान लो, अब लिखो यहाँ पे from equation number one, from equation number one. तो आपने क्या बोल रहा है कि एंगल बी जो मेरा एंगल सी से क्या हो गया दोस्तों, कॉन्ग्रुएंट हो गया, और एंगल बी कॉन्ग्रुएंट हुआ एंगल सी से, तो ये क्यों हुआ है, अगर आप देखोगे तो एंगल बी और एंगल सी को अगर आप ध्यान से देखो फिगर में, ये एंगल बी एंगल सी, तो एक दूसरे को क्या बना रहे, करस्पॉन्डिंग एंगल बना रहे। तो एंगल बी मेरा कॉन्ग्रुएंट है एंगल सी से, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये जो एंगल बी है, angle B and angle C are corresponding angle, corresponding angles and can satisfy, and can satisfy, ये कौन सा कंडीशन सेटिस्फाई करेंगे, corresponding angle test, and can satisfy the corresponding angle test. ये कौन सा कंडीशन सेटिस्फाई कर सकते हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट को सेटिस्फाई कर सकते हैं। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, देयरफॉर कि लाइन एल जो होगा वो पैरेलल होगा लाइन किससे, एम से। एंड एक और चीज, लाइन एल जो है, लाइन एन ट्रांसवर्सल होना भी जरूरी है, line L N is the transversal.
ठीक है, ठीक है, तो हम लोग का जो प्रूफ था वो आ गया। देयरफॉर, देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि line L is parallel to line M। यही हमें प्रूफ करके दिखाना था, हमने प्रूफ करके दिखा दिया, दैट्स इट। तो ये था आपका प्रूफ दैट। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत आएंगे प्रूफ वाले इस चैप्टर में से, तो जरूर से इसको प्रैक्टिस करके ले लेना अपने एंड से, जितना हो सके मेहनत करते रहना, ठीक है। तो इसी के साथ ये जो चैप्टर है पूरा हमने रिवाइज करा दिया, चार ही क्वेश्चन कराए, लेकिन ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो बहुत अच्छे तरीके से ध्यानपूर्वक देखना, बहुत अच्छे तरीके से आपका रिविजन भी हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो पढ़ाई करते रहो, keep watching our videos, keep studying hard, keep clearing your concept and मेहनत अपने एंड से भी प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है। चलो आज के लिए इतना। ये वीडियो आप उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है, पसंद आया, यूजफुल लगा है, तो प्लीज अच्छे अच्छे तरीके से लाइक कर देना, शेयर करना अपने सभी नौवीं के छात्रों को, यानी फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को, सबको शेयर कर देना। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ठीक है दोस्तों। तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.